हेलो दोस्तो दिस इज वाइट लोकी इंडिया वाले और दोस्तो यार इस वीडियो में पढ़ने वाले हैं फाइल पॉइंटर्स के बारे में और उनके जो मैनुपुलेशन फंसंस होते हैं उनके बारे में इस वीडियो को देखने के बाद आपको फाइल पॉइंटर्स और उ जो star p से हम declare करते थे अपने प्रोग्राम में जो दूसरे variable के address को एस्टूर्ट करता था वो pointer हमारा नहीं है, file pointer एक अलग concept है, तो उसके बारे हम लो जानते हैं क्या है, each file had two associated pointers known as file pointers, सिर्फ इसका मुझे definition समझ में आया क्या कि प्रतेक file के पास दो associated pointers होता है, जिनको file pointers बोलते हैं, सिर्फ मुझे इतना समझना है, और pointers क्या होते हैं, यह मुझे नहीं पता है, तो मैं आगे बढ़ंगा और देखेंगा, one is input pointer और get pointer and the other is output pointer और put pointer, यहां मुझे clear हो गया क्या, कि जो दो pointer होता है प्रतेक files arekennt, तो पहला का नाम है input pointer या, फिर है get pointer का सकता हूँ, मैं क्या का सकता है, input pointer या फिर get pointer का सकता हूँ और दूसरा का नाम क्या है, दूसरा का नाम है output pointer या फिर put pointer. ऐतना मुझे समझ में आगया, जब इतना मुझे में आगया, accomplishments are evil to move thru the files while reading ओर दाइट अब मुझे थोड़ा सा क्लीर हुआ ज्याल से कोई fail which और ऐसे में क्या करते है तो हम किसी चीज गया करते हैं या फिर कुई आले नि या ङहां से यहां से आपने सकते हैं समझ में आ रहा है ठीक है इंपूट प्वाइंटर जो होता है is used for reading the contents of a file जो इनपूट प्वाइंटर होता है उसका इंच किस लिए होता है किसी भी फाइल में जो चीज लिखा गया है उसको पढ़ने के लिए किसी भी फाइल में जो चीज लिखा गया है अगर आप उसको पढ़ना चाहते हैं तो उसमें इंपुट पॉइंटर का यूज होगा इतना आपको याद रखना क्योंकि एक्जाम में आप से पुछा जाएगा दूसरा आउट्पुट पॉइंटर क्या होता है इसका इस होता है राइटिंग तूअ फाइल जैसे कोई फाइल है आप इसमें कुछ लिखना चाहते हैं जैसे आप कुछ लिख रहे हैं तो उसके लिए क्या होगा आउटपुट पॉइंटर का यूज होगा इतना समझ में आ गया अगया अगर वीडियो समझ में आ रहा तो वीडियो को हगा है रहां हम लोग फाइल को तीन ओबना कर सकते हैं सबसे पहले सिर्फ मुझे पढ़ना है तो रीडिंग मोड में फिघनली फिर इतने मुझे कर सकते हैं फिर र्हीं आइटिंग मोड में जैसे मैं फाइल है किसको मुझे लिखना उます मैं राइ्टिंग मोड में एक्पेंड मोड में क्या होता है यार इसमें कुछ नी कुछ लिखा गया है और इसके नीचे मुझे कुछ और लिखना तो उसके लिए मुझे append mode में खुलना पड़ेगा, जिस append मतलब मतलब हाँ add करना, जोड़ना, तो append mode में जब open करने तो क्या होगा, पहले से कोई existing file है उसमें कुछ अगर लिखा गया है, तो append mode में खुलने से खायदा क्या होगा, कि उसमें हम लोग लिख सकते हैं, पहले से लि कि जो रीडिंग मोड में open हो रहा है तो यहां pointer कहां रहेगा ठीक है तो लेट से जैसे रीडिंग मोड में ओपन मैं लिए लिखता हूं जैसे पॉई फाइल है इसमें लिखा गया है ती र आइल ओ के आई तो जैसे हम इसको कि रीडिंग मोडे में ओपिन करेंगे हमारा इन्पूट्स क्या होता है इन्पूट में ocran 2021 लिखा गया है Cooking Nh organise मृधा इंपूट्स क्या मैं लिखता हूँ कि इन्पूट्स सबसे पहले होगा क्योंकि आपको कोई भी फाइल आप उपन किजेगा तो आपको सुरू से पढ़ना रहता है मतलब उपन हो जाता है अपने आप कहां से सुरू से कि सुरू से ही आप पढ़िएगा ए नहीं कि दस लाइन के बाद से उपन होगा तो जो इंपूट पॉइंटर होता है सबसे सुरूम रहता है सबसे और यहां जाओंगा और इरजर लोगा एक नियुट में सब को इरज कर देता हूं पहले आप लेट से आप रीडिंग मोड में खोल रहे हैं तो जैसे आपका फाइल क्या है इसमें पुछ आप फंटेंट लिखें जैसे टी के एंस ब लिख दे तो अगर आप रीडिंग मोड में खोल रहे हैं तो आपका यहां क्या रहेगा इन्पॉइंटर क्यों क्योंकि यार मैंने पहले ही आपको पढ़ाया है क्या कि जब आप पढ़ना चाहते हैं आप उसको रीड करना चाहते हैं तो आप सुरू से पढ़ेंगे आप कहा से पढ़ेंगे सुरू से तो बाइड डिफॉल्ट इन्पॉइंटर कहा रहता है हमारा सुरू में रहता है रीडिंग मोड में ठीक है और मैं दूसरा बताऊंगा मैं यहां आउड़पुट प्मय्टर idler कि is उसमें नकरा रहाता है आउड़पुट कियों क्यों हम यहां हम नेके लोग्सकानी आउड़पुट राइंटिंग आउड ब्रॉइंट जोर्म से दाशा है और हम राइट भी यहीं से करेंगे अगया जब इतना समझ में आ गया तो मैं यहां बताऊंगा तिसरा एक पेंड मूड इसको समझना काफे जरूरी है क्या बहुं सार बच्जी से समझ नहीं पाते हैं और फिर वोलते हैं पंटर यहीं इसमी जैसे क्या है पॉले से कुछ से कंट्छन ही लिखा गया है और कुछ खाली है तो मुझे इसमें एपेंड करना है जोड़ने क्लिए क्लिए बाद हमारा लास्ट रहेगा हमारा यहां क्या रहेगा हमारा यहां पॉइंटर रहेगा कौन पॉइंटर आउट्पूट अब आहίαं लूंगा मैं क्या में बलूँगा आउट mm या फील पूइंकर का इज होता है क्यों व्याहीं सकता हूं तो 50 मोड में आप क्या कर सकते हैं पहला क्या दूसरा क्या क्या राइटिंग मोल कि यह आपट लिएगे कि आप लेगे कि आप बहुत अच्छा प्लेलिष उनके साथ कि उनका हेल्प हो पहेगा और विए आगे वडंगे और जानेंगे हंशन्स ऑफечат क्या है किन कर सकते हैं मतलब उसमें कुछ चेंज़े ला सकते हैं कुछ बेलु एड़ कर सकते हैं। और भी बहुत तारा ओप्रेशन कर सकते हैं ठीक है तो दखिए फाइल प्वाइंटर्स कई जुम्रों कर सकते हैं तो यहां क्या लिखा है और दे एक्सेंस इन फाइल प्वाइंटर्स टिक प्लस आटोमेटिकली मिस्सके लिए मुझे कुछ करना नहीं पड़ता आटोमेटिक मैं या इफ़्ट प्रभाइड कंतोर्टॉल अगर आप चाहते हैं कि उसपर हम पूच्ट्रोल अपना करे अगर आप पुछ नहीं कर रहे हैं फिर काम हो रहा है लेकिन आप चाह रहें कि नहीं मेरा फाइल है जैसे मैं चाहिता है वह ऐसा थूड़ा सहोना चाहिए तो अ आ जी है सीग पी ट्यल जी और ट्य पी अभी आप को नाम काफी भाली लग रहा होगा सीग जी है मतलब यहां पॉयंटर है है मतलब पूट पॉयंटर जी मतलब फोल्ट पॉट पॉट प्योंटर इतना समझने आपको आन लगा तो जब अब आजourd इस फंसल का इउज कीजी तो क्या होगा मुप्स गेट पॉइंटर या फिर इंपूट पॉइंटर इसको मिला बोलते हैं तो एस्पेसफाइड लोकेशन आप जिस लोकेशन पर पॉइंटर को ले जाना चाहते हैं वैसे तो अगर आता है सुरू में इंपूइंटर से सुरू म स्वीन हमुप्स लोकेशन पर इंग्जर चाहता है आप चाहते हैं उस लोकेशन पर आप जबर जस्टी लिए सकते हैं सबस्ति क्या का रहा है स्हूट पॉइंटर या फिर आउडपुट पॉइंटर को różnych अपठाहिं में निया है आर्टवेंटर क्या करता है इस ये फुर तो फाइल को लिखना है जैसे आप चाहते हैं कि नहीं यहां यहां से लिखना सुरू करते हैं और वहां से लिख सकते हैं कोई दिखत नहीं टेल जी क्या होता है यार तो बता देगा कि बिगनिंग में है या फिर कि कितने के बाद है वैसे ही टेल पी क्या करेगा गिव्ड परेंट पूश्य पूट पूइंटर को बढ़ाएगा कुट प्वांटर मींस क्या पूट मींस आउट पूइंटर समर्ज में है अगर आप इतना लिखते हैं तो आपको 100% मांस आने से कोई लोग ही नहीं पाएगा 100% आपका मांस आजाए वीडियो को पीछे करें दो बार देखें तिन बार देखें और कंसेप्ट को काफी बारीकी से और काफी अच्छा से समझने की कोशिश करें कि एक बार में अच्छ की जी फंसन के बारे में तो जैसे कि आपको पता है कि सीख जी फंसन क्या करता है मूब करता है गेट पॉइंटर को एस्पेसिफाइड लोकेशन में इतना पता है तो फंसन का सिंटेक्स कैसे होता है और कैसे काम करता है यह जाना काफी जरूगर जाता है कभी करूँ तो मैं क्या और उसका reference point, reference point क्या होता है ? उस reference point के लिए हम यहां यह जाएंगे और पढ़ेंगे iOS by default है iOS और scope regulation operator BEG मतलब beginning जो control है file के beginning कर दो और iOS और CER लिखेंगे तो current location मतलब जहां है वहां प्मूब कर दो आई ओएस और एंड लिख दें तो मतलब इसके पॉइंटर को तुम लो क्या कर दो लाश्ट में कर दो ठीक है तो मैं एक एक्जामपल यहां लोगा मैं क्या लोगा एक यहां एक्जामपल जैसे फाइल है यहां लिखा गया है लोग की इंडिया वाले हमने लिख दिया ठीक है अब मैंने क्या किया जैसे एस्ट्रीम अब्जेक्ट आप कोई भी एस्ट्रीम अब्जेक्ट बना सकते हैं लेट से मैंने यहां एप आई-एन फाइंड मना लिए या फिन डॉट सीख जी सीख जिपन से चु banker च यहां एस्ट्रीम उब्जेक्ट बनाओं से मैं क्या करूँगा रिकर से साध्री लिए यहां और लिख दिया तोर्भी इंयह टू प्यूंटर हम लेर इन यहां है यहां हमारा हौनेय यहां हमारा हो जाएगा मैं अजाएक हो दता हुं मैंने लिखा और , चीक लिखा और मैंने यहाँ लिख दिया four और इसका reference मैंने क्या लिखा reference point और यहाँ लिख धिया क्या बेजी बीगिनिंस पॉले अगर यहां है मैं मन यहां है इस से घंथ है करेगा एक दूर स्क närगा हमारा चाँलेंटर समय में आ रहा है तो यह हमको बताता है कि लिखेंगे तक बिंग निस चला जाएगा और अगर मैं इन दे दूँगा यहां लास्ट में चला जाएगा समझ में आ रहा है कोई दिकत हो तो आप कमेंट कर सकते हैं उसमें कोई दिकत नहीं है मुझे नहीं लगता है कोई दिकत होने वाला है अगर इसके बावजूद भी कोई दिकत रहा जाता है तो प्लीज आप कमेंट कर सकते हैं आपके कमेंट को काफी अचा से सुलहा जाएगा ठीक है जब इतना क्लीर हो गया तो हम पढ़ेंगे टेल जी टेल जी फंसन के बारे में जमारा कहां है सिंटेक्स इसका भी तुछता है जैसे एक्स्क्रीम औब्जेट कोई भी आप अबजेक्ट ना लें लेट से एक फाइए डॉट इसका टेल जी फंसन आप इसको कर सकते हैं नो नीड़ प्रिफ्रेंस पॉइंटर डिफ्रेंस पॉइंट जैसे आप यहां जरूवत हैं ही नहीं और इसमें आप क्या ऐसे कॉल कर सकते हैं इसको इन पी ओ एस पोजिशन है या फिर आपको इन डॉट टेल जी फिसमें अगर बढ़ेंगे और देखेंगे कि हमारा कंप्लिट हो गया एक विड्यो पसंद आरह का तो गाल exact हमारा फंसला संका इस्के आप क्वाइंटर जबाहाँ काम करते और सके इसके रेगारिग कोई पीडाउट है हो चलिए कंदों मुझें वीडिव पसंदारा यह वीडियो में लाइक और चनल को सब्सकाइब करना बहुं जरूरी है चैनल को सब्सकाइब करने लिए उसी के साथ हम लोग इस वीडियो को अंज करते हैं तो चलिए मिलके हमगे बढ़ते हैं और एक नएट पीक को पढ़एंगे नए वीडिय